भाजपा एक बहुत बड़ा पिर्चार कर रही है कि इस देश में नरेंदर बोधी जी अब तक के जितने भी प्रधान मंत्री हुए हैं उनमें सबसे बढ़िया है यानि कि बेस्ट प्राइम मिनिस्टर हैं क्या आप भी ऐसा मानते हैं कि मानिये नरेंदर बोधी जी इस देश के सबसे अच्छे प्रधान मंत्री हैं कम से कम मैं नहीं मानता इस बात को हाँ अपने मन में चाहे नरेंदर बोधी जी और चाहे भाजपा कितना भी कहें कि देश के बेस्ट प्रधान मंत्री हैं लेकिन मैं इस बात को नहीं मानता और मुझे विश्वात से कि आप सब भी इस बात को जानते हैं और इस बात को मानते हैं कि नरेंद मोदी जी इस देश के बैस प्रधान मंतरी नहीं है बैस तो बहुत दूर की बात है बहुत ही अगर मैं देखा जाए तो सामन ने मन की बात केते हैं कभी दिल की बात केते हैं कभी दिमाग की बात करते हैं लोगों को रोजगार देने का वादा किया था नहीं पूरा हुआ महिलाओं की सुरक्षा का वादा किया था नहीं पूरा हुआ किसानों की उन्नती का वादा हुआ था खेती की खुशाली का वादा हुआ था खेती में नई तकनीक का अच्छी तरसे इस्तमाल करके किसानों की आय दुगनी करने का वादा किया था नहीं हुआ कश्मीर का वादा था अनुच्य 370 को खतम करने का नहीं हुआ राममंद्र जो उनका वोट मैंग है उसका वादा हुआ था नहीं पूरा हुआ इसके अलावा सिक्षा विवस्ता को सुधारने का वादा था नहीं पूरा हुआ कालधन लाने का वादा था नहीं पूरा हुआ भ्रेष्टचार मिटाने का वादा था नहीं पूरा हुआ आतंकवाद मिटाने का वादा था नहीं पूरा हुआ इस देश में जहां कहीं भी गंदगी है उसे साफ करने का वादा किया था नहीं पूरा हुआ सचता अभियान जिसे कहते हैं हालगि यह सचता अभियान के जनक अगर हैं तो संत गाड़ के महाराज हैं जो महाराज से के एक संत रहे हैं वो सचता अभयान के जनक हैं लेकिन मान्य मोधी जी अपनी बात कहते हैं तो सचता अभयान भी आप जगे जगे गंदική के धेर देख रहे हैं गंगा यमना और नदियों के साफ करने का वादा था नहीं पूरा हुआ डिजिटल इंडिया का वादा था नहीं पूरा हुआ इसमार्ट सिटी बनाने का वादा था नहीं पूरा हुआ तो कौन सा वादा पूरा हुआ मजदूरों को एक बहतर जिदगी देने का वादा था नह किर कौन सी ऐसी चीजे जो वादा इन्होंने मान्य निरंदर मोदी जी ने किया और उसे पूरा किया हो साथ साल की जगे साथ महीने मांगे थे और अपने आप मांगे थे और इन साथ महीनों में सब कुस ठीक करने का वादा किया था चार साल तो गुजर गए अभी तक तो है असुरक्षा बढ़ती चली जा रही है महिलाओं पर अत्याचार लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं डिजिटल इंडिया का वादा बिलकुल फुस हो गया क्योंकि आपके पास में वो तक्नीक उसका इस्तमाल ही नहीं कर पा रहे आप इस मामले में तो श्रीलंकार बंगलादे से भी पीछे हैं तो हर वादा मानिय मोदी जी का बिलकुल फिस हो गया हर वादा जो है खतम हो गया हर वादे से वो मुकर गए कोई वादा उन्हें आज की तारिक में तो याद भी नहीं है तो कैसे हम best primary कह सकते हैं इनको और जितनी जो है विदेश यातरों में पैसा खर्च कर रहे हैं अगर उसको देश के ही हित में इस्तमाल किया जाता किसान और मजधूरों के लिए इस्तामाल किया जाता, सिक्षा व्यवस्ता पर इस्तामाल किया जाता, तो बहुत कुछ सुधार हो गया होता, अभी जो आई हैं रिपोर्ट, उनके हिसाब से आप देख सकते हैं, कि मान्ये मोदी जी के काल में, पिछले 2016 से लेके 2017 के एक साल के कारिय में, जो 58 प्रितिशत दे कौन सी चीज पूरी हुई है, तो क्या है, इसे हम कहेंगे, इस आधार पर कहेंगे, कि मान्ये मोदी जी एक बेस्ट प्राइमिनिस्टर हैं, मन की बात कहते हैं, मन की बात में बैटके अकेले में, चाहे जो मन में आये, वो कह देते हैं, लेकिन कभी लोगों की दुखों को, उनकी पीडाओं को, उनके कस्टों को, उन्होंने जानने का प्रियास के है, नहीं, विदेश यात्रा जाते हैं, और वहां जो कुछ करते हैं, उसका प्रिचार करते हैं, मतलब काम यहां करते हैं, और प्रिचार वहां जाके करते हैं, वहां पर दूसरी पार्टियों के बु अगातार हमले बढ़ते चले जा रहे हैं इन हालात में कोई नहीं कह सकता कि मान्ये मोधी जी एक बैस प्राइम मिनिस्टर हैं बैस तो बहुत दूर की बात मैं फिर दोह रहता हूं एक सामाने प्रधान मंत्री भी मान्ये मोधी जी नहीं है और आप भी ये सब जानते हैं अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूटें ताकि सभी लेटिस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले